तो इस क्वेश्चन में क्या आपको डबल क्वेश्चन मार्क की वैल्यू फाइंड करनी है। तो चलिए इसका लॉजिक देख लेते हैं, सीरीज का लॉजिक क्या है। देखिए एम में क्या होता है, अगर प्लस वन करते तो क्या होता है, एम के बाद क्या आता, एन आता। एन में फिर से प्लस वन करेंगे तो क्या आएगा, एन के बाद क्या आता, ओ आता। ओ में क्या करेंगे, अगर फिर से प्लस वन करेंगे तो ओ के बाद क्या आता आपका, पी क्यू आता। तो पह, जो पहला वाला क्वेश्चन मार्क इसकी प्लेस पे क्या आने वाला है आपका, क्यू आने वाला है। ओके, अब बात करते हैं सेकंड लॉजिक की। देखिए अगर एल के पहले क्या आता है, एल के पहले क्या आता है आपका, के आता, ठीक है ना, और के के पहले क्या आता है आपका, जे आता। तो माइनस वन करेंगे तो जे आएगा। इसी तरीके से क्या आएगा, जे के पहले क्या आएगा, तो जे के पहले क्या आएगा, क्या आएगा आपका, आई आएगा। ओके, तो सेकंड वाले क्वेश्चन की प्लेस पे क्या आने वाला है, आई आने वाला है। तो आप देख सकते हैं इसमें क्या हो जाएगा, सबसे पहले इसमें इसके बाद क्या हो जाएगा, आई आ गया, ठीक है ना, फिर क्या आ गया, जे आ, जे आई के बाद क्या आ गया, जे, जे के बाद के, के के बाद क्या आ गया, एल आ गया। ओके, तो देखिए पहले बार एक केस में क्या हो रहा था, प्लस क्या हो रहा था, प्लस वन हो रहा था, हो रहा था। सेकंड में क्या हो रहा था, माइनस वन हो रहा था। इसके बाद क्या आया आपका, आई आया, फिर क्यू आया। ओके, तो क्यू आई क्या हो गए, इसके आंसर होंगे। तो पहले वाले क्वेश्चन मार्क पे क्या आया, क्यू आया, सेकंड वाले पे क्या आया, क्या आया, आई आया। ओके।